The golden boy Neeraj Chopra. खेलकूद यानी स्पोर्ट्स में रुचि रखने वाले सभी खिलाड़ियों या टीम का एक ही सपना होता है कि वे अंततः ओलंपिक खेलों में भाग लें और सभी खिलाड़ियों का यह भी सपना होता है कि वे स्वर्ण पदक यानी Gold medal, रजत पदक यानी सिल्वर मेडल या फिर कम से कम ब्रॉन्ज मेडल तो प्राप्त कर ही ले। अभी हाल ही जापान के Tokyo में संपन्न हुए ओलंपिक 2021 यानी 2021 में दुनिया के अनेक देशों के खिलाड़ियों, टीमों ने भाग लिया। भारत को Gold medal, सिल्वर मेडल और ब्रॉन्ज मेडल भी प्राप्त हुए। आज हम बात करेंगे आज बन चुके युवाओं के आदर्श जेवलिन थ्रो यानी भाला फेंक प्रतियोगिता में अपने देश के लिए एकमात्र Gold medal जीतने वाले नीरज चोपड़ा की। भारतीय सेना में सूबेदार के पद पर कार्यरत मात्र तेईस साल के नीरज चोपड़ा हरियाणा में पानीपत से 14 किलोमीटर दूर खंडरा गाँव के रहने वाले हैं। स्कूल के दिनों से ही नीरज को खेलकूद में काफ़ी रुचि थी और प्रतियोगिताओं में भाग लेते रहते थे। उनकी रुचि को देखते हुए उनके पिता सतीश कुमार जी, उनकी माता जी और परिवार वालों ने भी उनको काफ़ी बढ़ावा दिया, उत्साहवर्धन किया। उत्साहित खिलाड़ी को बहुत मेहनत करनी पड़ती है। उनको कड़े अभ्यास करने होते हैं ताकि शरीर लचीला और स्ट्रांग बन जाए। नीरज चोपड़ा ने काफ़ी कड़ा अभ्यास किया। इस समय सभी परिवार वालों को पूरी आशा थी कि नीरज स्वर्ण पदक जीतकर आएगा। नीरज के सेना के साथी भी कुछ लाइव इवेंट को एक साथ बैठकर टीवी पर देख रहे थे और प्रसन्न होते हुए तालियाँ बजा रहे थे। नीरज के स्वर्ण पदक जीतने से पूरे देश की जनता अति प्रसन्न है। लोगों ने तो महाराणा प्रताप से ही तुलना करना शुरू कर दिया कि एक तो भाला महाराणा प्रताप फेंकते थे या फिर नीरज चोपड़ा ने फेंका है। नीरज चोपड़ा ने छियासी मीटर दूरी तक भाला फेंककर यह जीत हासिल की। 121 साल के इतिहास में एथलेटिक्स में भारत का यह पहला ओलंपिक Gold medal है। हालाँकि पैरा ओलंपिक में पहले दो मेडल जीते जा चुके हैं।
इस ऐतिहासिक जीत पर भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, अन्य मंत्रीगण, हरियाणा के मंत्रीगण, क्षेत्र के सांसद और विधायक ने भी न केवल नीरज बल्कि उनके माता-पिता का भी उनके घर जाकर सम्मान किया। कई सरकारों और संस्थाओं ने अन्य ओलंपिक विजेताओं के साथ-साथ नीरज के लिए भी करोड़ों रुपयों के पुरस्कार की घोषणा की है। आइए देखते हैं नीरज ने ओलंपिक में भाग लेने से पहले किस तरह से इतनी कड़ी मेहनत की और अभ्यास किया। साथ ही ओलंपिक में किस तरह से भाला यानी जेवलिन फेंककर जीत हासिल की और Gold medal प्रदान करने पर हमारे राष्ट्रगीत जन गण मन की धुन बजने के समय नीरज चोपड़ा की आँखों में कितना तेज दिखाई दे रहा था।